हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके योप्योग चैनल और कल क्लासेज में दोस्तों, आज हम लोग DC मोटर के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसमें हम लोगोंने प्रिविस लेक्चर में काफी कुछ चीज़े देख ली हैं आज हम लोगों देखेंगे कि DC मोटर में कैसे उसका स्पीड कंट्रोल किया जा सकता है ठीक, यानि आज का हमारा टॉपिक है DC मोटर में स्पीड कंट्रोल स्पीड कंट्रोल आफ दीसी मोटर ठीक, तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि जो स्पीड है वो चाहे जो मोटल हो चाहे वापर सीरीज हो संट हो कंपाउंड हो इसमें जो स्पीड है वो किन किन फेक्टर पर डिपेंड कर रही है निर्वर कर रही है तो हम लोगोंने बेसिक पादूला पढ़ा था कि E3 is equal to E3 is equal to K5 N यहां से लोग N की वेलू बर निकालें तो मिलेगा N is equal to EB upon K5 K constant था अगर मस्यर्ट डिजाइन को जाएगी उसके बार number of 4, जड़ी की वेलू, number of तदर पाद यह सब्सक्रा जाते हैं fix हो जाते हैं, constant हो जाते हैं इसमें लोगोंने मान लिया था क्या K और हम लोग BC मोटर पढ़ रहे हैं तो मोटर के स्वें उनको पता है कि जो EB है EB बराबर होता है V minus IA into RA यह हम लोग की EB की वेलू है यही EB की वेलू हम लोग यहां पर put कर सकते हैं तो हम लोग को मिलेगा क्या N proportional के को हड़ा दे जाला है and proportional हो जाएगा V minus IA RA अपान नीचे क्या बचा है phi यानी flux तो जो BC मोटर में speed है वो इतने factor पर depend कर रही है ठीक वो factor पर कौन से है supply voltage IA RA R nature current थी और RA क्या था R nature का resistance file क्या है field flux तो जो speed है वो तीन चीज़ों पर depend कर रही है वो तीन चीज़ें कौन कोन सी है सबसे पहला है flux ठीक दूसरा क्या है R nature voltage R nature voltage पर और कीज़ें वीचर बोल्टेज़ों पर और तीसरी चीज़ है supply voltage सेकेंड नंबर है और थर्ड नंबर है सप्लाई व्ल्टेश कंट्रोल मेथर्ड तो इस रटरना कुछ भी नहीं है सब चीजें हम समझेंगे स्पीड की स्पीड डिपेंड करेंगी उन फैक्टर्स को चेंट करके हम आसानी से स्पीड की वैलू को चेंज कर सकते हैं या फिर घटा सकते हैं तो आएगे देखें कि क्या चीज करने से स्पीड बढ़ेगी और क्या चेंज करने से स्पीड घट जाएगी तो हम लोग तो दिख्रा है कि जो स्पीड है वो फ्लक्स के इन्वर्सली प्रोस्ना आई तेस बिड में अगर वलॉ को बढ़ाया जाये तो स्पीड में ध cap यहां नहीं दिएक हैं यह कोई भी Magnetic material है इसके और लोगों ने क्या किया नंबर आफटंड को लपेड दिया यही क्या बन गया इलक्ट्रमैनेट यहीं से क्या उत्पन होने वाले हैं Electrics Flux Magnetic Flux यह जो Flux है एक बार जितना situation के बाद मैक्समों Flux जितने होने थे वह मजीन में एंडूज हो चुके हैं अब उस्य अब वे को मसीन डिजाइन के बाग में बढ़ाया नहीं जा सकता है क्या करेंगे जब तो चाहेंगे ठीक, जैसे फ्लक्स की बन्यों को घटाएंगे, इस्पीड क्या होगी, बढ़ेगी, मतलब इसी रहा साथ है, कि अगर हम लोग फ्लक्स से इस्पीड को कंट्रोल करना चाहेंगे, तो जितनी मसीन की रेटेड स्पीड रही होगी, उससे हमको ऊपर की स्पीड प्राथ होगी, उससे कम की स्पीड हम लोग को नहीं लेगी, ठीक, क्यों, क्योंकि एक बार मसीन रिजाइन हो गई, तो फ्लक्स की बन्यों क्या कर सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं, उसकी बन्यों को बढ़ाया नहीं जा सकता है, ठीक है, अब देख लेते हैं दूसरा कर्टर, यानि आर्मे प्रपोर्शनल है वी माइनस आई ए आरेके तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो हम लोगों ने पढ़ा है कि आदेश्चर भारा तो लोड़ोगर इकट कर रही है ठीक है और यह जो आदेश्चर का रेजिस्टेंस है हम लोग प्रयास करते हैं इसकी वेलू क्या हो कम से कम जबहकि जवेलू कम रहेगी पूदना हम लोग के लिए क्या है कलतेश्चर ब मोल्टेट ड्रॉप या आई स्कौस्टेश्चर क्या हूई कम जाएंगे तो नो यह इनक करेंग एक बार जितना था मिनुम्मार्प आं के कर सकते थे उतना कम लोगों आप लिए अब हम लोग आरे की वैलू को उससे कम नहीं कर पाएंगे, क्यों क्या करेंगे, बढ़ा सकते हैं, बढ़ाने का मतलब क्या, बाहर से आप एस्टन दगा दीजो, ठीक, लेकिन आप आरे की वैलू को जो उसकी फिक्स वैलू है, उससे कम हम नहीं कर पाएंगे, तो जब इसकी वैलू को क्या क्या करें बढ़ाएगी जब आयर एक इवेलंौ बढ़ाएंगे तो यह बढ़ाहएंगे मालीYes- स्वेल्म औरी माइनस का सांदि एकषा गटेगी 292 पूरा सभी करण है यह जो मान है इसकी मेलू क्या हो जाएगी घर जाएगी एक्जामपल मिलें यह जो मसीम डिजाइन थी मालीचे की 200 वर्ट सप्लाइए रहते ड्रॉप हो रहा था 10 वर्ट का केतना मिलता एक सो नंपे लेकिन अभी हम लोग ने क्या किया आहे की वेलू को बढ़ाया यह यह पुरा मिलता राओ क्या होगा बढ़ेगा जो पहले दस था मानी जिए 15 वर्ट अगर वोट हो रहा है तो आप 200 में से क्या होगा बीस माजस करें तो कितना बचेगा 180 बचेगा यानि यह पूरी मेलू क्या हो यह घर जा रही है और अगर यह बढ़ गट रही है तो सीधी इसी बात है कि जो स्पीड है वो भी क्या होगी? डिक्रीज हो जाएगी घड जाएगी ठीक यानि जो आर्मेट्ट चल गुल्टेश कंडोल मेंथड है इसकी सहायता से गड़ जब हम लोग इसको घड़ाएंगे तो स्पीड क्या होगी? घड जाएगी ठीक फिर 3rd पे आते हैं यहां करतेज कर दिका रहा है N proportional है V Supply voltage V के प्रपोस्का में है और वोल्टेश को आसानी से भढ़ाया जा सकता है आसानी से घड़ाया भी जा सकता है तिये क्या है? Supply voltage है ठीक तो अगर हम voltage को बढ़ाएंगे तो इस स्पीड क्या होगी, पढ़ेंगी, और अगर हम लोग वोल्टेज को घटाएंगे, तो इस स्पीड क्या हो जाएगी, घट जाएगी, मतलब वोल्टेज कंट्रोल तो मैंठड है, इसकी सहायता से हम दोनों गतियां प्राथ करेंगे, रेटेड से उबर की गति भी, और ठीक चलिए इस तीश को नोट कर लेते हैं फिर से समाल लेते हैं अच्छे से पी चीज़ है थी चलिए तो किस से ऊपर किस पी बिलेगी किस से नीचे किस पी बिलेगी यह कोश्चन भी ऑप्जेक्टिक के लिए खाफी इंपॉर्टन रहता है ठीक टो हम लोगों ने कहला देखा फ्लक्स कंट्रोल मैठट एपाव कि इस फ्लकस मेंध़र में प्टया हरें ऑगर फ्लकस कंट्रोल मैठट जो है इससे हम लोग केवल पहला पॉइंट एन इनुवर्स्टी प्रोपोस्टनल है फाई के जिसका सीधा सा मतलब है कि फ्लक्स को भटाएंगे तो इसपीड क्या होगी बढ़ेगी तो इसमें हम लोग मार्ट करेंगे कि इससे हमें एबब रेटेड स्पीड मिलने वाली है यानि ज हर से खिए अब कैसे करना है अलगा मुट्रों में वाद में देखेंगे फिर आपके हां कि जब आप करेंगे कि आवी चैनल में बिखा आग ये चर्ट वर्टिज में हम लोगों में देखा कि जो N है ये V-I-A आदेंगे प्रपोस्नल है इस वेलों को हम लोग क्यों क्या करेंगे बढ़ाएंगे आई आदेंगे बढ़ाएंगे जिससे पूरा समीकर इसका मां क्या होगा घटेगा जब इसका मां घटेगा लोग मीजस हम लोग समान इंगे जी नीचे देजी फली प्राथ करने वाले हैं । समान इगसे फूर मिलेगी और जो थरली मिल्टेट है सपलाइब is में कि तो सप्प्लाइब जोट्रव में ने देखा गया था कि अि ऑन ऐल्य कि श्कहों है वी केश्का पढ़ाएंगे गहट जाने वाली है मतलब इससे हम लोग एबब रेटेड इसमी मतलब समानगे से नीचे की गतियां दोनों ही गतियां इसके से प्राप्त की जा सकते हैं ठीक चलिए यह था इंपोर्टेंट यार रखेगा किसे रेट से उपर मिलेगी किसमें पूछा दाता है ठीक चलिए सर जाता होती है किसमी दचताज घटाती है इन सब चीजों को इतना से देखें अब मिलूं पहला मैधेड था फिळ्ड Dauchals Control मेधेड जै जब को की बाद कि जाएगा तो हमें लोग हम भी देखा में मस्यर्ट डिजाइन के गहां करें के जिससे स्पीड का होगी बढ़ जाएगी यानि इस मैठट का यूज करेंगे रिटेट स्पीड से उपर दी प्राप्त करने के लिए अब यहां को ध्यानी देना है कि जो मसीन की निर्धारे दती रही होगी उससे हम लोग को उपर की गतियां प्राप्त होंगे ठीक कुछ समय के लिए जब तक हम लोग यह चेंज लाएंगे तो अगर हम लोग दिखिये टी बड़ाबर हम लोगों ने पड़ा है के फाई आई ए अब ध्यान दीजे अगर हम लोगों ने फ्लक्स की वेल्डू को चेंज किया तो टाक क्या हो जाएगा चेंज रएयेगा आप बैर कैंज फ्लक्स केंट्रूऊ Performer इसका धूसरा Studio महोता है क्या वैरियवल्डू टार्धर और कंस्टेंट पावर मतल है करेंगे तो टार्ट क्या हो जाएगा इसे टार्ट क्या कर गया परवर्ट नहीं हो गया इस तेज़ विधी को कॉंस्टेंट पावर वेरियेबल टार्ट मेंथेड भी कहा जाता है यह भी आप अच्छे से याद रखिएगा इंपॉर्टन पॉइंट है और जो दूसरा मेंथेड था कौनसा आर्मीचर कंट्रोल मेंथेड आर्मीचर कंट्रोल मेंथेड जब इसमें देखेंगे तो हम जाते थी घर जाते थी तो अब यहां पी देखिए जब आप पुल्टेश की ड्रॉप को बढ़ाओगे तो ड्रॉप बढ़ रहा है लॉसेज भी क्या होगी बढ़ेंगी आइसको आपके लॉसेज अगर लॉसेज बढ़ेंगी तो क्या पावर कॉंस्टेंट रहेगी नहीं पावर क्या होगी चेंज हो जाएगी इसलिए आग्में चट गुल्टेश ड्रॉप में हम लोग पॉइंट बहां करेंगे इसका जो नाम है दूसरा उसको हम लोग बोते हैं कॉंस्टेंट टार्ग क्यां पर कॉंस्टल कॉंस्टेंट रहेगा वेरीएपल पावर ऑन्स्टेंट टार्ग वेरीएपल पावर मेथ Abg ऑग धना यह कोश्व को समघ् Cast बढह लेगी नहीं फिर अगर डिस्टेंस की वेलू को बढ़ाएंगे तभी इस भी घड़ने वाली है तो अगर डिस्टेंस को बढ़ाया जाएगा तो हमलों को पता है कि धारा अगर वह दे यह रेजिस्टेंस से तो वहां पर आईस पर आती हमिया होंगी तो यह जो आपने चल बोल्टिश कंट है अगर तो यह हो बढ़ारी यह जा चाहले जादा हो रही होंगी तो क्यों हो जाएगी तो subac cosa कियो हो जाएगी वह क्यों हो बढ़ रही है χू क्यों हो लांकि जाएक जाएक सबसे जादा कहोंगी जादा हो जाएगी दर्षता क्या होगी सबसे कम हो जाएगी तो किसको वन ताइब बुहाद रखेगा तो कोई दिकतर नहीं होने वाले क्या करके नहीं पड़ेंगे अब हम लोग देखेंगे कैसे में में मोटर है सिरीज कंपांड है उसकी कैसे हम लोग इस पील को इन्हीं वीदियों की सहाइटा से तो सबसे पहले हम लोग करेंगे संट मोटर की कि जब संट मोटर में तीनों विदियां करेंगे करके सबसे पहले हम देखेंगे फिल इस पंट्रोल में तो सबसे पहले बना लेते हैं संट मोटर लिए तो संट बाइडिक बताया गया था पतले ता और अधिक नंबर आफ टंस रहेंगे कि यहीं यह बन जो क्या संट वूलिट यहां पर कैंड़ी वह बाइक ही में इवी आ जाएगा यह डिस्टेंस आर है यहां पर करण जाएगे रिया इसेच ठीक पहला प्ड़ रहे हैं फिरन फ् assessments became salary last control मैफिए पूल कर रहें की बाल जाएगी तो फ्लॉक्स को परहां से हो रहे है तो कि आदें होंगी मैं यह घ्ड़ाना है इसकी लिए fire कि अधिरे स करेंगे इसी के साथ में हम रूप क्या करेंगे एक्सटर्नल यानि वाहर से प्रतियोत को लगा देगे अब होगा कैसे? पूरी वैलू बढ़े की करंड का मान घटेगा फ्लक्स भी क्या होगा? घट जाएगा और फ्लक्स का मान जैसे ही घटेगा तो गती क्या होगी? बढ़ जाने वाली है कती क्या होगी बढ़ जाने वाली है ठीक ध्यान समझेगा तो उसके लिए क्या करें यहीं पर क्या कर देते हैं लोग लगा देते हैं वेरियेवल डिस्टेंस और एक्सटर्नल तो यह हो जाएगा करने में कोई दिकत नहीं होने वाली है रेश्टर्स को बढ़ाना है क्या रहा है धारा कैसे बढ़ेगी बढ़ाएंगी जब हर की बढ़ेगी तो यह क्या होगी घर जाएगी यह जाने वाली है मतलब जो समझने वाला पॉइंट है वह मार करेंगे कि फिल्ड फ्लक्स कंट्रोल में एक्स्टर्नल एडिस्टर्स को जब इंक्रीज किया गया बढ़ाया गया तो उससे स्पीड की वेलूई क्या होगी बढ़े जा रही है ठीक समझने वाली पॉइंट यह था यहां पे ठी है चलिए अब अगर हम लोग बात करें हैं कि दूसरे मैथट की मतलब आर मेंचर कंट्रोल में तो आर मेंचर का वोल्टेश कंट्रोल करना है तो जो संट माइटिंग थी उसमें कोई जेल नहीं उसको ऐसे रहे देते हैं यह जो आर मेंचर था अगरे मेंचर के साथ स्टेए क्या रगा दो एक प्रतिरोज लादो एक्स्टरणर तो अब यहां पे तो आर मेंचर का रिश्टरस था यहां पे करणक्ट आ रही थी आई यह तो पहले अगर यह रेश्टरस नहीं था तो यहां पे ड्रॉप का उंसाउट अगे वड़क जादा हो जाएगा क्योंकि अब जो इबी है इबी एन समानपार्थी है इबी के पिछे देखा इबी बड़ाबर है वी माइनस आई ए आर ए यह पहले था जब तक हम परगों में इसको नहीं लगाया अब जब इसको लगा दिये तो प्लस में एक्स्टर्नल वागा और बढ़ जाएगा जैसे इसका मांध घर गणा ऐसको कि वी लोई क्या होगी हिए क knife जाएगी बहुंचे अट ऑग जा रही है इसमें और इसमें अलग या यहां से जा रही है तो आप लिए ज्यूंकों को कर सकते हैं अब फिम इंची करन आ रहा है रहा है रेजिटन लगा तो आइस वाव कि हमें प्रेंगी तो सीधी सी बात है कि जो पावर यहां से दी जा रही है अब यहां पर लॉस क्या हो रहा है जाना हो रहा है तो आप नेचर में जो पावर डबलंग को रहे थी उसका मां क्या होगा घट जाएगा तो पावर क्या होगी चेंज होगी इसी देश पर क्या आगया था कॉंस्टेंट टार्क लेकिन वेरियेवल पावर में तडिये रहने वाला है तो यह संड मोटर के लिए था और सप्लाई को अचेंज की बात करेंगे यह सारी चीजे और सिरीज मोटर यह हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ठीक चलिए इतना टाप्टिक आप अबर करिए थैंक यू